हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम काल पढ़ेंगे, यानी कि टेंस। बच्चों, हमारे सामने कुछ वाक्य दिए गए हैं। आइए उनको पढ़कर समझते हैं कि काल किसे कहते हैं। क वाक्य, जिसमें कहा गया है कि भारत 15 अगस्त उन्नीस को स्वतंत्र हुआ था। ख, मैं प्रतिदिन काम करता हूँ। और ग, परसों हम मुंबई जाएँगे। तो बच्चों, इन वाक्यों में हुआ था, करता हूँ तथा जाएँगे क्रियाएँ हैं। ये क्रियाएँ काम के होने के अलग अलग समय का बोध कराती हैं। जैसे हुआ था बीते हुए काल का, करता हूँ चल रहे हुए समय का, तथा जाएँगे आने वाले समय का बोध कराती है। आइए, काल तो हमने समझ लिया, काल के भेद भी जान लें। बच्चों, काल के तीन भेद होते हैं। पहला है भूतकाल यानी कि पास्ट टेंस, दूसरा वर्तमान काल यानी प्रेजेंट टेंस, और तीसरा है भविष्यत काल यानी फ्यूचर टेंस। क्रिया के जिस रूप से उसके होने के समय का पता चले उसे काल कहते हैं। इसी आधार पर काल के तीन भेद माने गए हैं जो अभी हमने पढ़े। आइए एक एक करके इन्हें विस्तार से जानें। तो पहला है भूतकाल। भूतकाल अर्थात पास्ट टेंस। क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय में क्रिया का करना या होना प्रकट होता है वह भूतकाल कहलाता है। जैसे हम मुंबई घूमने गए थे, गए थे यानी भूतकाल। राहुल ने उसकी शादी में नृत्य किया था, भूतकाल। मामा जी ने कल मुझे कहानी सुनाई थी, मैं कल रात देर से घर पहुंचा, तो ये क्या है? भूतकाल है। तो बच्चों, इसमें छपे सभी रंगीन शब्द क्रियाएं बीते समय में घटित हुई हैं, अतः ये सभी भूतकाल की क्रियाएं हैं। आइए भूतकाल के भेद जानें। भूतकाल के निम्नलिखित छह भेद हैं। पहला है सामान्य भूत, दूसरा पूर्ण भूत, तीसरा अपूर्ण भूत, चौथा है आसन्न भूत, पांचवा संदिग्ध भूत और छठा है हेतु हेतुमत भूत। तो पहले जानेंगे हम सामान्य भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय में सामान्य रूप से किसी कार्य का होना प्रकट हो उसे सामान्य भूतकाल कहते हैं। जैसे राहुल ने पुस्तक पढ़ी, राम वन को गए, मैंने परीक्षा दी। तो बच्चों, इन वाक्यों में निर्दिष्ट क्रियाओं से पता चलता है कि काम सामान्यतः बीते हुए समय में पूरा हुआ है, अतः ये क्रियाएं सामान्य भूतकाल की है। दूसरा है पूर्ण भूतकाल।
क्रिया के जिस रूप से ये मालूम हो कि कोई कार्य बीते समय में आरंभ हुआ था और वह भूतकाल में समाप्त हो गया था। जैसे कि मैंने पुस्तक पढ़ ली थी, वर्षा से पहले मैं स्कूल जा चुका था, यानी कि भूतकाल में समाप्त हो चुका है कार्य। मेघा ने चित्र बना लिया था, मैंने खाना खा लिया था। तो इन वाक्यों की क्रियाओं से प्रतीत होता है कि कोई काम बीते समय में आरंभ हो गया था, इसलिए क्रिया के ये रूप पूर्ण भूतकाल के हैं। तीसरा है अपूर्ण भूत काल के जिस रूप से यह प्रतीत हो कि कार्य बीते समय में आरंभ हुआ था और वह भूतकाल में समाप्त नहीं हुआ था। जैसे कि मैं पुस्तक पढ़ रहा था, पढ़ रहा था यानी कि अभी चल रहा है कार्य। प्रीति चित्र देख रही थी, गीता और रीता बातें कर रही थी, अमित मैच देख रहा था। चौथा है आसन्न भूत। क्रिया के जिस रूप से यह ज्ञात हो कि कोई कार्य बीते समय में आरंभ हुआ था और वह अभी अभी समाप्त हुआ है, उसे आसन्न भूत कहते हैं। जैसे मैंने पुस्तक पढ़ी है, पढ़ी है यानी कि अभी पढ़ी है, खत्म अभी की है। तुम कब आए हो यानी कि अभी आए हो लगता है। मदन अभी अभी गया है, अभी यही था, अभी गया है। सौरभ ने फिल्म देखी है। तो बच्चों, इन वाक्यों में निर्दिष्ट क्रियाओं से पता चलता है कि कोई काम बीते समय में आरंभ हुआ था और वह अभी अभी समाप्त हुआ है। तो पांचवा है हमारा भेद संदिग्ध भूत। क्रिया के जिस रूप से यह मालूम हो कि बीते समय में किसी कार्य के होने में संदेह रहा है, जैसे मैंने पुस्तक पढ़ी होगी, संदेह है तो संदिग्ध भूत। रीमा ने मैट्रिक की परीक्षा पास की होगी, मदन अभी स्कूल गया होगा, रितेश ने निबंध लिखा होगा। तो बच्चों, इन वाक्यों की क्रियाओं को देखने से मालूम होता है कि बीते समय में पढ़ने, परीक्षा पास करने और स्कूल के जाने में संदेह है। और छठा भेद है हमारा हेतु हेतुमत भूत। क्रिया के जिस रूप से यह मालूम हो कि कोई कार्य बीते समय में किसी दूसरे कार्य पर दूसरे कार्य पर आश्रित रहा है, जैसे यदि वह पढ़ता तो पास हो जाता, यानी कि भविष्य में अगर पास तभी होगा अगर वो भूतकाल में पढ़ेगा। वर्षा होती तो फसल होती, जालंधर जाता तो मैं तुम्हें अवश्य मिलता, रवि आता तो हम काम करते। तो बच्चों, इन वाक्यों की क्रियाओं को देखने से प्रतीत होता है कि बीते समय में कोई काम दूसरे काम पर आश्रित रहा है। दूसरा काल है हमारा वर्तमान काल यानी प्रेजेंट टेंस।
क्रिया के जिस रूप से वर्तमान समय में क्रिया करने या होने का बोध हो, उसे वर्तमान काल कहते हैं। जैसे वहीदा पुस्तक पढ़ती है, वर्तमान काल। सुमित निबंध लिख रहा है, कर रहा है, भाई काम अभी कर रहा है तो वर्तमान काल है। मीरा कार्य कर रही होगी, अध्यापक बच्चों को हिंदी पढ़ाते हैं। बच्चों, वर्तमान काल के भेद जान लेते हैं। वर्तमान काल के तीन भेद होते हैं, सामान्य वर्तमान, संदिग्ध वर्तमान और अपूर्ण वर्तमान। आइए एक एक करके इन्हें विस्तार से जानें। पहला है सामान्य वर्तमान। क्रिया का वह रूप जिससे कार्य के वर्तमान समय में होने का बोध हो, सामान्य वर्तमान कहलाता है। जैसे मोहित निबंध लिखता है, सामान्य वर्तमान का। पिताजी देर तक जाते हैं, करुणा गीत गाती है, सचिन क्रिकेट खेलता है। तो ऊपर लिखे वाक्यों की क्रियाओं से किसी कार्य का वर्तमान समय में सामान्य रूप से होना प्रकट होता है, अतः यह सामान्य वर्तमान काल की क्रियाएं हैं। दूसरा है संदिग्ध वर्तमान। क्रिया के जिस रूप से वर्तमान में कार्य के होने में संदेह हो, वहां संदिग्ध वर्तमान होता है। जैसे रोहन अभी सो रहा होगा, संदेह हमें कि जगाए कि नहीं जगाए, तो संदिग्ध वर्तमान। सुधा अभी काम कर रही होगी, विवेक अब आता होगा, भारतीय दल अभ्यास कर रहा होगा। तो बच्चों, इन वाक्यों की क्रियाओं से पता चलता है कि कार्य वर्तमान समय में हो रहा है, किंतु उसके होने में संदेह है। ऐसी क्रियाएं संदिग्ध वर्तमान काल की हैं। और तीसरा है अपूर्ण वर्तमान। क्रिया के जिस रूप से पता चले कि कार्य अभी चल रहा है, पूरा नहीं हुआ है, उसे अपूर्ण वर्तमान काल कहते हैं। जैसे वर्षा हो रही है, सीमा घर जा रही है, वरुण गीत गा रहा है, प्रिया चित्र बना रही है। तो इन वाक्यों की क्रियाओं से किसी काम का निरंतर जारी रहना प्रकट हो रहा है, अतः यह अपूर्ण वर्तमान काल की क्रियाएं हैं। तीसरा काल है हमारा भविष्यत काल यानी फ्यूचर टेंस। बच्चों, क्रिया के जिस रूप से कार्य के भविष्य में होने का बोध हो, उसे भविष्यत काल कहा जाता है। जैसे नीमा खाना बनाएगी, अंकुर खाना खाएगा, हम सब मिलकर खेलेंगे, माता खिलौने लाएगी। बच्चों, भविष्यत काल के दो भेद हैं, सामान्य भविष्यत और दूसरा संभाव्य भविष्यत। तो पहला है सामान्य भविष्यत। क्रिया के जिस रूप से सामान्यतः आने वाले समय में किसी कार्य का करना या होना प्रकट हो, उसे सामान्य भविष्यत काल कहते हैं। चलिए बच्चों, अब इस पाठ से आधारित महत्वपूर्ण बिंदुओं पर भी ध्यान दे देते हैं।
क्रिया के जिस रूप से उसके होने या करने के समय का बोध हो, उसे काल कहते हैं। काल के तीन भेद हैं, भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्यत काल। जो बीते हुए समय में कार्य के होने का बोध कराए, उसे भूतकाल कहते हैं। जो वर्तमान समय में कार्य के होने का बोध कराए, उसे वर्तमान काल कहते हैं। और जो आने वाले समय में कार्य के होने का बोध कराए, उसे भविष्यत काल कहते हैं। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों, आपको काल समझ आ गए होंगे, इसके भेदों के बारे में भी आप जान गए हैं। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।